नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों, सनातन हिंदू धर्म में माता महालक्ष्मी को यश और वैभव भोग विलास के देवी के रूप में माना जाता है। यदि आप माँ लक्ष्मी की पूजा विधिवत रूप से करते हैं तो माता लक्ष्मी आपकी हर मनोकामना को जल्द पूर्ण कर देती हैं और आपको हर संकट से मुक्ति मिल जाती है। शास्त्रों में लक्ष्मी माँ को धन की देवी के रूप में माना गया है। मान्यता है कि माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहता है। साथ ही सारे कष्ट भी दूर हो जाते हैं, पैसों की तंगी से छुटकारा मिलता है और घर में सुख समृद्धि आती है। पैसों की किल्लत को दूर करने के लिए आज हम आपको माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करने का एक ऐसा उपाय बताएंगे जिसे करने से माता लक्ष्मी बहुत ही जल्द प्रसन्न हो जाती है। माता लक्ष्मी धन और संपत्ति की अधिष्ठात्री देवी है। कहा जाता है कि समुद्र से इनका जन्म हुआ था और इन्हें श्री भगवान विष्णु ने अपनाया था। इनकी पूजा करने से धन की प्राप्ति होती है, साथ ही वैभव की भी प्राप्ति होती है। यदि माता लक्ष्मी आपसे रुष्ट हो जाएं तो घोर दरिद्रता का सामना भी आपको करना पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक शुक्र ग्रह से इनका सीधा संबंध होता है। माता लक्ष्मी की पूजा से केवल पैसों की ही नहीं बल्कि समाज में यश की भी प्राप्ति होती है। इनकी पूजा से दाम्पत्य जीवन बेहतर बन जाता है। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय भी किए जाते हैं। आज हम आपको उन्हीं में से कुछ खास और गुप्त उपाय बताएंगे जिन्हें करने से आप बहुत सारा धन कमा सकते हैं। कहते हैं कि घर में किसी भी समय लक्ष्मी जी आ सकती है, लेकिन शाम का एक ऐसा समय होता है जिस समय लक्ष्मी जी का आना संभव होता है। इसीलिए शाम के समय सारे घर की लाइट आपको जला देनी चाहिए और पूरे घर में आपको रोशनी रखनी चाहिए। कहा जाता है कि माता लक्ष्मी के समक्ष मोगरे का इत्र अवश्य चढ़ाना चाहिए। इससे आपके घर में धन की आवक बढ़ने लगती है। और इसी के साथ ही देवी माता लक्ष्मी के सामने केवड़े का इत्र अर्पित करने से हर प्रकार की मानसिक शांति मिलती है और ग्रह क्लेशों से मुक्ति मिल जाती है। कहा जाता है कि शुक्रवार के दिन या फिर वीरवार के दिन या फिर खास तौर पर से जो दिन माता लक्ष्मी के लिए समर्पित है, जैसे दिवाली आदि का समय, इस दिन आपको सुबह के समय गौ माता को ताजी रोटी खिलानी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होगी और आप पर सदैव उनकी कृपा बनी रहेगी। माता लक्ष्मी को अगर आप अपने घर बुलाना चाहते हैं तो अपने घर को सदैव स्वच्छ बनाकर रखें। अपने घर में स्वच्छता का ध्यान रखें, क्योंकि माता लक्ष्मी केवल उसी घर में प्रवेश करती है जो घर स्वच्छ होता है और हमेशा ही उस घर से प्रसन्न रहती है। लेकिन इसमें आपको खास तौर पर ध्यान रखने की बात यह है कि कभी भी आपको शाम के समय घर में झाड़ू नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि शाम के समय झाड़ू लगाने से माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं और घर से बाहर चली जाती है। कहा जाता है कि प्रत्येक दिन या फिर किसी भी दिन शाम के समय आपको उस जगह ज़रूर जाना चाहिए जहाँ पर मोर नृत्य करते हो और उसके बाद वहाँ की मिट्टी ला करके एक लाल रंग के कपड़े में बाँध करके आपको पवित्र जगह में रख दें और उसकी रोज पूजा करें। जैसे कि आप अपने घर के मंदिर में रख दें, माता लक्ष्मी की तस्वीर या उनकी प्रतिमा के सामने रख दें और उसकी प्रत्येक दिन पूजा करें और माता लक्ष्मी की आरती गाएँ। इससे आपको धन लाभ अवश्य होगा। इसके अलावा दोस्तों, अपने घर में तुलसी का पौधा ज़रूर लगाएँ और इसकी सुबह और शाम एक दीपक जला करके अवश्य पूजा करें। अगर संभव हो तो अपने मस्तक पर सफ़ेद चंदन का तिलक लगाएँ और जब सुबह नहाने के पानी में अगर आप चंदन मिला लेंगे तो इससे माता लक्ष्मी अत्यंत प्रसन्न होती है। नहाते समय आपको लक्ष्मी नारायण का ध्यान अवश्य करना चाहिए। हो सके तो इनके किसी भी मंत्र का जाप आपको अवश्य करना चाहिए। यदि आप माता लक्ष्मी को जल्दी प्रसन्न करना चाहते हैं तो इसके लिए आप इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। ओम श्रीम जगत प्रस्तुते नमः। लक्ष्मी नारायण पर चढ़े हुए चंदन से अगर आप अपने मस्तक पर तिलक करते हैं तो इससे माता लक्ष्मी शीघ्र प्रसन्न होती है। लक्ष्मी नारायण पर चढ़ी हुई खीर अगर आप किसी कन्या को खिला दें तो इससे बेहतर तो और कुछ हो ही नहीं सकता है। कहा जाता है कि छोटी कन्याओं में साक्षात रूप से माता लक्ष्मी का वास होता है और इस प्रकार की खीर अगर आप माता लक्ष्मी को चढ़ा देते हैं तो आप ये समझिए कि आपके घर का भोग माता लक्ष्मी ने खा लिया। लक्ष्मी नारायण मंदिर में अगर आप अपने घर के पूजा घर में लक्ष्मी नारायण की पूजा करने के बाद उन पर गुलाब चढ़ा दें तो आपके घर में हमेशा ही माता लक्ष्मी अपना स्थायी वास करके रहती हैं। तो दोस्तों, यह थी कुछ उपाय जिन्हें करके आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं और सदैव के लिए अपने घर में विराजमान कर सकते हैं और अपने मनोवांछित धन लाभ भी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें। जय बजरंगबली।